ऐसा कहा जाता है कि हर एक इंसान को कामयाब होने के लिए उसके पास कोई टैलेंट, हुनर, स्किल, एजुकेशन, तालीम, ये सब चीज का होना जरूरी है। बेशक ये सब चीजें होनी चाहिए, लेकिन इसके साथ साथ मैंने देखा है कि कई सारे लोग उतने एजुकेटेड नहीं है, पीएचडी, डिग्री, बहुत सारे क्वालिफिकेशन, एमबीए नहीं है, फिर भी कहीं ना कहीं जिंदगी में कोई ना कोई मकाम तक पहुँचे हैं। यानी कि उनके अंदर ऐसी कुछ आदतें होंगी जिसकी वजह से वो उस मकाम तक पहुँचे होंगे। जब मैं अपनी जिंदगी देखता हूँ, so I am not having those degrees, MSc, BA या एमबीए या कोई ऐसी स्किल या टैलेंट मैं उतना नहीं देखता हमारे मेरे अंदर, लेकिन कुछ तो आदतें हैं जिस आदतों को अपने जिंदगी में मैंने फॉलो किया, एक मकाम तक मुझे पहुँचने का एक मौका मिला। तो क्या वो चीजें हैं जिसके लिए कोई टैलेंट की जरूरत नहीं है? तो मैं कहूँगा कि सबसे पहली चीज जो है बीइंग ऑन टाइम, वक्त पर आना। कोई वक्त पर आने के लिए कोई टैलेंट की जरूरत नहीं है, कोई क्वालिफिकेशन की जरूरत नहीं है, और बहुत जरूरी है टाइम की कदर करना। Being on time is a very important parameter in everyone's life. आपको खुद का वक्त वेस्ट करने को पूरा अधिकार है, लेकिन किसी और को अगर हमने वक्त दिया है तो we don't have the right to waste others time. So being on time is the first talent. Second is work ethics, मुसल्लम ईमान से काम करना। इसके लिए कोई क्वालिफिकेशन या डिग्री की जरूरत नहीं होती है मेरे दोस्तों। जो भी आपको काम दिया है उस काम को ईमानदारी से करना is one of the most important aspect in everyone's life. तो तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है पैशन। अगर आपके अंदर पैशन नहीं है तो फिर वो काम कुछ काम का नहीं रहेगा। आप फिर एक उस दिन आपका शरीर जो है वो काम करे, आपकी आत्मा काम नहीं करेगी। तो मैं हमेशा कहता हूँ जिसको राशन के झेलता है उसके अंदर कभी पैशन नहीं हो सकता। और यही पैशन की वजह से चौथा जो क्वालिटी होता है एनर्जी। काम करते वक्त जो एनर्जी है, मैंने देखा है कई सारे लोग क्वालिफाइड होते हैं लेकिन उनको देखकर ऐसा लगता नहीं है कि उनके काम करने में कोई एनर्जी है। और इसी एनर्जी से निकलता है आपका बॉडी लैंग्वेज। आपको देखकर पता चल जाता है कि आप वो जो काम कर रहे हो उसके अंदर आपका कितना इंटरेस्ट है। दोस्तों, यही आदतें हमारे अंदर अगर रही तो बगैर कोई टैलेंट के, बगैर कोई क्वालिफिकेशन के हम सब जिंदगी में एक मकाम तक पहुँच सकते हैं। तो पहला बीइंग ऑन टाइम, दूसरा मुसल्लम ईमान से काम करना, वर्क एथिक्स, तीसरा, पैशन के साथ काम करना, बगैर राशन की चीज़ करना, नशा होना चाहिए आपको काम करने के लिए। और इसी पैशन के साथ एनर्जी निकलती है और इसी एनर्जी के साथ आपके अंदर एक ज़बरदस्त बॉडी लैंग्वेज जनरेट होता है। मेरा नाम ब्रजेश कौशिक है, मैं एक टीचर हूँ, ट्रेनर, एक लाइफ कोच हूँ। ऐसे ही कुछ ज़िंदगी के पहलुओं के साथ, सोल्यूशंस के साथ मैं आपके समक्ष आता रहूँगा। मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.